नमस्ते, मैं Dr. Somveer_Arya आप सभी योग जिज्ञासुओं का स्वागत करता हूँ योग दर्शन की व्याख्यान माला के इस कार्यक्रम में। आज हम मुख्य रूप से बात करेंगे साधन पाद के अट्ठाईसवें सूत्र की, जिसमें मुख्य रूप से अष्टांग योग से मिलने वाले लाभ की चर्चा की गई है कि यदि अष्टांग योग का पालन हम करेंगे तो किस प्रकार के लाभ हमें प्राप्त होंगे, किस प्रकार का की फल की प्राप्ति हमें होगी। क्योंकि उनतीसवें सूत्र के साथ ही अष्टांग योग का आरंभ होगा, जिसके बाद पूरा अष्टांग योग चलेगा विभूतिपाद के तीन सूत्रों तक। और इससे पहले इसके लाभ इसलिए बताए गए ताकि पता चले कि जो आगे आने वाला जो क्रम है, इंडिविजुअल भी बताए गए हैं, यम का क्या लाभ है, यम में भी अहिंसा का क्या लाभ है, सत्य का क्या लाभ है, अहिंसा, सत्य, अस्तेय, ब्रह्मचर्य, एक एक का भी बताया गया, सबका आसन का अलग से, प्राणायाम का अलग से। लेकिन मूल रूप से जो लाभ है अष्टांग योग का पालन करने से, अष्टांग योग के अंगों का पालन करने से क्या लाभ है, वो इस सूत्र में बताया गया। तो चलिए पहले सूत्र देखते हैं, उसके बाद उसकी व्याख्या हम करेंगे। योगांग अनुष्ठानाद अशुद्धिक्षये ज्ञान दीप्ति विवेक ख्याति। इसको पहले देखते हैं योगांग यानी कि योग के अंगों का पालन, योग के अंगों का अनुष्ठानाद यानी कि पालन करने से। योगांग कौन से हैं? जो आगे कहे जाएँगे, जो योग के अंग अब कहे जाएँगे उनका यानी कि योगांग, उन अंगों का पालन करने से, अनुष्ठानाद यानी कि पालन करने से, अशुद्धि यानी कि मलिनता या कहें उसको अशुद्धि यानी कि मैल जो होता है, जिसको हम कहते हैं अशुद्धि कहें, मैल कहें, चित्त की मलिनता कहें, क्लेशों की मलिनता कहें, तो पूरा चित्त हमारा क्लीन हो जाता है। जो चित्त की मलिनता होती है, अशुद्धि होती है, उसका <clears throat> नाश हो जाता है, वो बिल्कुल शुद्ध हो जाता है, यानी कि अशुद्धि अशुद्धि का नाश होता है। ज्ञान दीप्ति विवेक ख्याति। ज्ञान दीप्ति का अर्थ है ज्ञान की जो लो है, ज्ञान का जो प्रकाश है, वो तब तक बढ़ता रहता है जब तक कि हमें विवेक ख्याति की प्राप्ति नहीं हो जाती। यानी कि ज्ञान का प्रकाश तब तक बढ़ता रहेगा हमारे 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 अंदर कि जब तक कि हम विवेक ख्याति को प्राप्त ना हो ले। विवेक ख्याति क्या है? संपूर्ण यानी कि यथार्थ ज्ञान, जिसमें अखंड प्रवाह यानी कि जिसमें ज्ञान में किसी प्रकार की मिलावट ना हो। जब तक इसमें मुख्य रूप से दो लाभों की चर्चा की गई, योगांगों का अनुष्ठान यानी कि पालन करने से एक तो अशुद्धि का नाश होता है, यानी कि जो चित्त की अशुद्धि है, चित्त की जो मलिनता है वो खत्म हो जाती है, सारे द्वेष यानी कि सारे क्लेश जो है वो समाप्त हो जाते हैं। उसके बाद जो ज्ञान दीप्ति है, जो ज्ञान दीप्ति यानी कि ज्ञान का जो प्रकाश है, वो जब तक साधक में बढ़ता रहता है जब तक कि उसको समाधि की, उसको विवेक ख्याति की प्राप्ति नहीं हो जाती। तो मुख्य रूप से परीक्षा की दृष्टि से भी बहुत उपयोगी है कि अष्टांग योग का फल क्या कहा गया। यदि ये केवल ये पूछा जाए कि अष्टांग योग का फल क्या कहा गया, तो मुख्य रूप से दो आप लिखेंगे, अशुद्धि का नाश और विवेक ख्याति की प्राप्ति, <clears throat> यानी कि विवेक ख्याति ज्ञान की का प्रकाश जब तक बढ़ता रहता है जब तक विवेक ख्याति की प्राप्ति ना हो। तो इसमें दो लिख सकते हैं मुख्य रूप से, विवेक ख्याति की प्राप्ति और अशुद्धि का नाश। लेकिन यदि आगे होता है कि यम का क्या लाभ है, नियम का क्या लाभ है, आसन का क्या है, प्राणायाम का क्या है, प्रत्याहार का क्या है, धारणा, ध्यान, समाधि, वो अलग अलग उनके लाभ कहे गए हैं। यम में भी जैसे अहिंसा का क्या है, सत्य का क्या है, अस्तेय का क्या, ब्रह्मचर्य का क्या, अपरिग्रह का क्या, उनके इंडिविजुअल बेनिफिट भी बताए गए हैं। लेकिन यहाँ पे पूरे योग दर्शन में पूरे पूरे अष्टांग योग का, पूरे अष्टांग योग का लाभ इसमें सूत्र में बताया गया। तो ये बड़े केयरफुली आपको क्वेश्चन को पढ़ना होगा। इसीलिए मैं हमेशा कहता हूँ जब भी आप परीक्षा देते हैं तो क्वेश्चन को कम से कम दो बार पढ़िएगा कि क्वेश्चन में पूछा क्या गया है, उसके भाव, उसका भाव क्या है। यदि पूछा जाए कि अष्टांग योग का प्रतिफल क्या है योग दर्शन के अनुसार, या महर्षि पतंजलि जी अष्टांग योग का फल क्या बताते हैं, तो उसमें दो ही चीजें हैं, अशुद्धि का नाश और ज्ञान का प्रकाश जब तक जब तक कि विवेक ख्याति की प्राप्ति ना हो जाए। ये दो लाभ उसमें हैं। तो ये आप नोट डाउन करेंगे ताकि आपको किसी तरह की भ्रम की स्थिति आप में न बने और आप अष्टांग योग का यानी कि योग के अंगों का पालन करने से जो लाभ मिलते हैं उनका भली भांति आपको ज्ञान हो, ताकि भली भांति आप उसका उत्तर दे पाए। तो <clears throat> इस इस बात को नोट करेंगे। अट्ठाईसवें सूत्र में इतना ही। उनतीसवें सूत्र से हम अष्टांग योग की शुरुआत करेंगे, जिसमें अष्टांग योग का परिचय हम उनतीसवें सूत्र में देंगे। उसके बाद तीसवें सूत्र से फिर हम यम्स को शुरू करेंगे, फिर धीरे धीरे यम, फिर नियम, फिर आसन, प्राणायाम, प्रत्याहार, धारणा, ध्यान और अंतिम समाधि तक हम पहुंचेंगे। तो आप बने रहिए हमारे साथ, हमारे व्याख्यानों को सुनते रहिए, हमें प्रतिक्रियाएं देते रहिए और चैनल को भी सब्सक्राइब करिए और इसको शेयर भी करिएगा वीडियो को। आपको यदि अच्छी लगती है, आपको लगता है कि आपका ज्ञान बढ़ा है और आपकी, आपका जो भ्रम है उसका उसका निवारण हुआ है, तो दूसरे विद्यार्थी को भी ये लाभ मिलना चाहिए। इसी परोपकार की भावना से आप इस वीडियो को आगे भी पहुंचाने का काम करें। इसी आशा और विश्वास के साथ आप सभी का धन्यवाद। नमस्ते।